अब मैं और मेरी बूर्ट दोनों तयार हैं जेम्स बॉन्ड आइलेंड जाने के लिए तो आज वक्त है जेम्स बॉन्ड आइलेंड को और उसके आसपास बने कुछ चोटे चोटे आइलेंड को एक्स्प्लोर करने का लॉन्ड आइलेंड जाने किंख नेख पर डिएख लोगण के अवर्ग आईलें ग्यास सिर्काष ट्रॉन्तों घ्रॉन्ड लोगा आइलें लोगा जएलेंड का ने साफ्वाटा का सतार इंग लिए्ेंड आईलिन्ट से कोर्गे जाएंगे बंग आलेंगे से अभ वक्ते कानो करने का जाएंगे आज का मेरा सबसे पहला स्टॉप है लाव आईलेंड लाव लावा आइलेंड और ऐसे कुछ और आइलेंड तक जाने के लिए बोट को आइलेंड से थोड़ा दूर रखा जाता है और वहाँ पर बोट से केनौइंग करके पहुचा जाता है लावा आइलेंड एक बहुत ही छोटसा आइलेंड है यहां पर्चु करे जिछ आप देख सकते हैं सिर्फ एक यह रिष्टरॉंट बिठाई दे रहा है आज वास में हुच महीं है सिर्फ अर्याली हरे परे भेड और बस यहां की मिठ्टी दिखाई दे दे दिए आप यह जगह बहुत निलूस दे रहे है मुख फोचला है हमारे अगला आएलेंडे जाने का मेरे पीछे लेख सकते हैं यहां होती है बहुत 있는 island के 500 यहां पर कुछ विला के गरीब आसपास island कोछ island फ़ाजन मांत सब्रेख को पक्तर के तरह हैं सिल्फ limestone जैसे कि इस ओना जोड़े दिखतें है छोड़े-चोड़े limestone rules यहां के ज्यादा तर आइलेंड्स हरे बरे पहाड़ों जैसे दिखते है यह है जेम्स मोर्ड आइलेंड्स हम कुछ है मिंटों में बहाँ पर पहुंचने वाले हैं यह हुँच जैम्स बॉंड आइलेंड्स है जो कि फुकेट का बहुत ही फेमस तूरी स्पाट है इस आइलेंड्स का असली नाम खाव पिंक कान आइलेंड्स है में यहां पर जैम्स बॉंड की मूवी अ मैन विथ गोर्डन गन की शूटिंग हुई थी और तब से यह जैम्स बॉंड आइलेंड के नाम से जाना जाता है यहां पर कई अलग अलग तरह के चोटे चोटे टापू है कुछ तो सिर्फ पत्थर है जैसी कि अब बिलकुल मेरे पीछे देख सकते है और यह सब लाइम स् अब मैं जा रहा हूँ अगले आईलेंड पर अब मैं जा रहा हूँ अगले आईलेंड पर लंच यहां पर लंच बोट में ही सर्व किया जाता है और लंच में ट्रीशनल थाई वेच और नौन वेच फूर्ट सर्व किया जाता है अब लंच और वेजितेरियन फूर्ट आइटम इन दिस सब दिखने में तो आज भी अलगी है लेट्स ट्राइए अब हम पहुच गए हॉंक आइलेंड पर और अब इस बार फिर से कुनाइंग करके हॉंक आइलेंड तक जाएंगे अब हम पहुच गए हॉंक आइलेंड पर केनाइन करते हुए यहां का नजारा वाकि बहुत पूर्चूरत है और यहां पर काफी केव है हम अभी केनाइन से केव के नीचे से भी गुजरेंगे यहां पर बहुत अंदेरा है और में लेकि अपर कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है अब हम देले के बादी पर पर जाला यह कापी उचे आइलेंड है पहाड की तरह और यह लाइमस्टोन पत्थर के बने हुए है आइल प्रहुत क ए वस्त रीयल दामीज़ेंग, वहाट मजाया बोहाट मजाया आवसा पाल और सतरा अजसा कर आवसा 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 टूर शेंड़ एग पर्भो जो आवसा लाजर्बूस। दी अक्रावी लाजागी कि और चर्वरी अक्तावी करें वीचुछी लाजा है यूंग लाज़्टीयाहाँ थार्वाद्थछादी आज मैंने बहुत ही एंजॉई किया and the beauty of this place can't be expressed in words इसे feel करने के लिए आपको खोद यहां पर आना होगा